दोस्तों आप अक्सरी मार्केट में सब्जी लेने या फल खरीदने तो जरूर जाते होंगे लेकिन कई बार सब्जी और फल बेचने वाले लोग सब्जी खरीदने वाली महिलाओं के साथ ऐसी शर्मनाक हरकत कर देते हैं जिने कभी भी सोचा नहीं जा सकता और ऐसी हरकत करने के बाद बहुत सी महिलाएं मार्केट जाना बंद गर देती है दोस्तों आप लोगों को यकीन नहीं होगा कि ये सब्जी वाले महिलाओं के साथ कैसी हरकत कर जाते हैं कई बार महिलाओं की आखों के सामने ही उसके साथ ऐसा धूका कर देते हैं जिसके उसे जरा भी भनक नहीं लगती। इसलिए आज हम आपको ऐसे ही कुछ शर्मनाख हरकतों के बारे मताएंगे जो की सबजी और फल बेचने वाली महिलाओं के साथ कर जाते हैं और महिलाओं को कुछ पता ही नहीं चलता। इसलिए दोस्तों इस वीडियो को लड़कियां और महिलाओं जरूर देखिए। चली दोस्तों दिखाते हैं आपको ये पहला वीडियो। दोस्तों सामान खरीदने में चाहें आप कितनी भी साउधानी बरत लें लेकिन ये ठेले वाले अपनी चालाकी दिखाई जाते हैं। दोस्तों आप इस वीडियो में देखिए कैसे ये महिला अच्छे-च्छे सेव चुनकर इसे ठेले वाले को तोलने के लिए देती है। लेकिन दोस्तों ठेले वाले की चालाकी को ज़रा ध्यान से देखना एक ऐसे दिन दहाड़े इस महिला को बेवकूफ बना रहा है। और देखिए कैसे पलक जबकते ही सेव के लिफावों को खराब सेव वाले से बदल देता है। दोस्तों ऐसे लोगों के साथ क्या करना चाहिए हमें कोमेंट में ज़रू बताना। चलिए दोस्तों ये अगला वीडियो देखिए। दोस्तों ये फल वाला भी किसी से कम नहीं है। ये भी बहुत चालाक आदमी है ये फल वाला फल तोलने से पहले ही देखी कैसे एक फल तराजू पर रख देता है ताकि कम फल तोले जा सके फलों को तोलने के बाद बड़ी सावधानी से उस फल को नीचे गिरा कर कस्टमर को फलों का लिफाफ़ा थमा देता है बिचारे खराब फलों वाले लिफाफ़े से बदल देता है दोस्त इस वीडियो में देखिये कैसे फल वाले खराब फलों के लिफाफ़े को पहले से ही तयार करकर रख लेते हैं और फिर जब कस्टमर अच्छे-च्छे फलों को चुनकर इनको तोलने के लिए देता तो ये बड़ी चलाकी से उस लिफाफे को खराब फलों वाले से बदल देते हैं। इसलिए दोस्तों जब भी आप बाजार में कोई भी सामान खरीदने के लिए जाएं तो सामान खरीदने के बाद उसे एक बार चेक जरूर कर लें। तो दोस्तों आपको हमारी वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताना।